इंडियन कार मेकर कंपनी टाटा मोटर्स ने टाटा सीरा के इलेक्टरिक कॉंसेप्ट वर्जन को ओटो एक्सपोर्ट 2020 में शोकेस किया था लेकिन टाटा मोटर्स इसे अब इलेक्टरिक के अलवा पैट्रोल या डिजल में भी लॉंच करेगी इसका बोडी स्ट्रक्चर ओल्ड मोटल टाटा सीरा से काफी मिलता दोलता होगा वहीं अपकमिंग सीरा में काफी सारे लेटेस्ट और कनेक्टेड फिचर्स दिये जाएंगे तो आज की इस वीडियो में हमने upcoming Tata Sera में मिलने वाले expected features को cover किया है So I request you please इस वीडियो को पूरा देखिए और हमारे इस चैनल को subscribe कर वेल आइकोन को भी प्रेस कर लीजिए Tata Sera Indian Market में एक successful SUV रही है Indian Roads पर इसने कई सालों तक राज किया है लेकिन अब Tata Motors अपने इस successful SUV को new design and features के साथ launch करेगी हलांकि Tata Motors ने इस बारे में अभी कोई भी report जाहिर नहीं की है Concept Tata Sera लुक में काफी bold SUV दिखाई दे रही है अगर Tata Motors इसके जैसा ही model launch करेगी तो Indian Road पर एक बार फिर से Tata Sera राज करेगी बात करें upcoming Tata Sera की तो Tata Sera Indian Market में आते ही सीधे तोर पर महेंदरा थार और फॉर्स गुर्खा को compete करेगी upcoming Tata Sera में इसके front look में इसमें dual headlamps दिये जा सकते हैं जिसमें की slick design pattern में LED projector और हेलोजन headlamps का combination मिलेगा वही headlamps के upper area में slim design LED daytime running lights दिये जा सकती है इसके अलावा इसमें dual tone design में front and rear bumper भी offer किये जाएंगे upcoming Tata Sera में 18 inches diamond cut alloy wheels भी दिये जा सकते हैं and rear side में Tata Sera में Tata Harrier and old design Tata Sera का combination include किये जा सकता है interior में भी upcoming Tata Sera काफी लग्जियस होगी जिसमें की smart infotainment system smart connectivity के साथ दिये जाएगा इसके अलावा इसमें 3-spoke steering with audio and cruise control, smart MID, dual tone dashboard, leather upholstery, electronic panoramic sunroof, fully auto climate AC and many more smart and new features को offer किये जाएंगे upcoming Tata Sera को 5-seater या 7-seater में लाए जाएगा इसके बारे में अभी कोई भी report सामने नहीं आई है power train के तोर पर इसमें 2.2 liter diesel engine offer किये जाएगा जो कि 6-speed manual and 6-speed auto transmission से लेस होगा वहीं इसके अलावा इसमें 2.0 liter turbo petrol engine भी offer किया जा सकता है upcoming Tata Sera को Indian market में 14 lakh to 20 lakh rupees की extra room price पर 2022 के February month तक launch किया जा सकता है फ्रेंड्स अगर आपको Tata Sera से लेकर कोई भी question हो तो आप हमें comment box में जरूर पूछिए हम आपके comment का जवाब जरूर देंगे and I hope आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्लीज इस वीडियो को like करिए share करिए and और वीजी latest automobile sector studio update सबसे पहले देखने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को subscribe कर, bell icon को भी press कर देजिए